हेलो एवरीवन, राहुल मिश्रा नाम है हमारा और RBI Kehta है कि इस वीडियो में आज हम लोग आरबीआई के गाइडलाइन डिस्कस करेंगे। ठीक है, RBI Kehta है नाम से हम लोग अपनी एक सीरीज चलाते हैं जहां पर हम लोग आरबीआई के सर्कुलर्स, आरबीआई की गाइडलाइंस, आरबीआई के फ्रेमवर्क जो होते हैं वो डिस्कस करते हैं। और ये जो RBI Kehta है वाली हमारी सीरीज है, ये हमारे पेड बैच बैंकिंग मास्टर का ही एक पार्ट है। हम लोग बैंकिंग मास्टर नाम से एक पेड बैच चलाते हैं, डेडिकेटेड पेड बैच होता है scale two scale three exams के लिए, या फिर वो सभी एग्जाम जहाँ पर बैंकिंग एंड फाइनेंशियल अवेयरनेस पूछी जाती है उनके लिए एक डेडिकेटेड पेड बैच है बैंकिंग मास्टर नाम से, जहां पर वीकली बेसिस पर आप लोगों को बैंकिंग एंड फाइनेंशियल अवेयरनेस की वीडियोस प्रोवाइड की जाती हैं, मंथली बेसिस पर आप लोगों को ई बुक्स प्रोवाइड की जाती है और मंथली बेसिस पर भी आप लोगों को क्विजेज वगैरह भी प्रोवाइड की जाती हैं। ठीक है, तो अगर आप लोग उन सारे कोर्सेज को परचेस करना चाहते हैं, किसी भी बैंक एग्जाम की आप तैयारी करें, तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया है, वहाँ पर जाकर आप लोग वीडियो कोर्स परचेस कर सकते हैं। इसके साथ साथ हम लोग पीडीएफ कोर्स भी चलाते हैं, उसका भी लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से जाकर आप लोग उन सारी चीज़ों को परचेस करना चाहें तो परचेज कर सकते हैं। फिलहाल आज का जो वीडियो रहेगा यहाँ पर हम लोग आरबीआई के एक गाइडलाइन के बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक है, आरबीआई ने अभी हाल फिलहाल में एक गाइडलाइन जारी किया हुआ है बैंकों के लिए, जिससे कि और उस गाइडलाइन में ये बोला गया है कि बैंकों को डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स, ठीक ना, twenty four into seven digital banking units को सेटअप करना है। ठीक है, तो उसी के लिए प्रॉपर गाइडलाइन आरबीआई के द्वारा जारी की गई है। इसकी इसी के बारे में इस पूरी वीडियो में हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने जा रहे हैं। ठीक है, तो एक बार पूरा कंटेंट मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये सारा का सारा कंटेंट जो है पेड बैच जिन लोगों ने ले रखा है वहाँ पर आप लोगों को मिलेगा। ठीक है, इस तरीके से कि पूरा का पूरा सर्कुलर का जो भी कंटेंट होता है वो हम आप लोगों को प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, और ये जो भी यहाँ पर आपको मिलेगा सब कुछ मैं आपको पढ़ाऊंगा। बार बार स्लाइड चेंज अगर मैं नहीं भी करता हूँ तो आप लोगों को समझ में आना चाहिए, आप लोग समझिएगा कि एक एक करके सारी चीज़ें मैं पढ़ाया जा रहा हूँ। और यहाँ पर हम लोग जो भी डिस्कस करेंगे ये सब कुछ एग्जाम ओरिएंटेड चीज़ें ही डिस्कस करते हैं। ठीक है ना, जो कुछ भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होता है वो सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पर डिस्कस करते हैं। और लास्ट में सर्कुलर के लास्ट में हमने क्या किया हुआ है कि आरबीआई की ऑफिशियल वेबसाइट का भी लिंक दे दिया है अपने पीडीएफ में, जैसे कि आप लोग अगर आरबीआई की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जाकर और पढ़ना चाहें और डिटेल में पढ़ना चाहें तो वहाँ पर जाकर आप लोग और डिटेल में भी पढ़ सकते हैं। हालांकि एग्जाम ओरिएंटेड चीज़ें तो मैं यहीं पर ही कवर कर देता हूँ, लेकिन इसके बाद भी अगर आप लोगों को मन करता है कि नहीं कुछ और चीज़ें पढ़नी चाहिए तो आप लोग जाकर वहाँ से भी आप लोग पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो चलो हम लोग स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो R B I issued guideline for bank to set up twenty four into seven digital banking units. इसको हम लोग आगे से डीबीयू के नाम डीबीयू से डिनोट करेंगे। डीबीयू यानी कि डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स। ठीक है ना, जहाँ जहाँ पर भी डीबीयूज आएगा आप लोगों को समझ में आना चाहिए कि डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स की बात हो रही है। ठीक है, तो आरबीआई ने भी हाल ही फिलहाल में बैंकों के लिए बैंकों को twenty four into seven digital banking units open करने के लिए बैंकों के लिए गाइडलाइन जारी किया हुआ है। ठीक है, आरबीआई ने भी हाल ही में एक गाइडलाइन जारी करके सभी बैंकों से ये बोला है कि twenty four into seven digital banking unit establish किया जाए। ठीक ना, ट्वेंटी फोर इंटू सेवन यानी कि सातों दिन चौबीसों घंटे डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स बैंकों के द्वारा ओपन किया जाए। आरबीआई ने इसके लिए एक प्रॉपर गाइडलाइन जारी किया है जिसमें बैंकों को ये यूनिट स्टेब्लिश करने के लिए बोला गया, ठीक है ना। एक क्वेश्चन और पूछा जाता है एग्जाम में, कई बार लोगों ने मुझको मैसेज कर कर भी बताया कि कोई भी सर्कुलर जब जारी किया जाता है आरबीआई के द्वारा तो किस डेट को जारी किया जाता है, तो ये सात अप्रैल को ये सर्कुलर जो है आरबीआई के द्वारा जारी किया गया है, ठीक है ना। वीडियो के इस पीडीएफ में आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा आरबीआई की ऑफिशियल वेबसाइट को, वहाँ पर आप लोग जाकर देखेंगे तो सात अप्रैल को ही ये सर्कुलर जारी किया गया, ठीक है। देश इस समय आज़ादी के पचहत्तरवीं वर्षगांठ को आज़ादी का अमृत महोत्सव के रूप में मना रहा है और वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने अपने बजट में, जब अभी फरवरी में बजट जो प्रस्तुत किया गया था, उस बजट में भी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने आज़ादी के इस अमृत महोत्सव को सेलिब्रेट करने के लिए बैंकों से देश भर के पचहत्तर जिलों में कम से कम पचहत्तर डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स स्थापित करने के लिए बोला हुआ था, ठीक ना। ये देखो फर्स्ट जो पॉइंट हमारा यही है, on seventh of April twenty twenty two the Reserve Bank of India has released guideline on establishment of the digital banking units after Finance Minister Nirmala Sitharaman in her budget speech for fiscal twenty twenty two twenty three had announced setting up seventy five D B Us in seventy five districts, seventy five years of independence as country आज़ादी का अमृत महोत्सव, ठीक है ना। तो जो कुछ भी यहाँ पर लिखा गया है सारी चीज़ें मैं हिंदी में आपको इलेबोरेट कर रहा हूँ आसान भाषा में, ठीक है ना। तो बहुत ज़्यादा इसमें मत जाइएगा, जो कुछ भी मैं बोल रहा हूँ उसको आप लोग सुनिएगा, ठीक। देश अभी जो है आज़ादी का पचहत्तरवां आज़ादी की आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ मना रहा है और इसको आज़ादी के अमृत महोत्सव के रूप में मनाया जा रहा है। और वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने भी जब बजट का स्पीच दिया स्पीच दिया हुआ था तो उस टाइम पर यह भी बोला था कि वो देश भर के पचहत्तर जिलों में पचहत्तर डीबीयूज को एस्टेब्लिशमेंट किया जाएगा, ठीक है ना। तो उसी बात को ध्यान में रखते हुए जो बजट में कहा गया था और ये जो आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है, पचहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई जा रही है देश के आज़ाद होने के लिए, उसी बात को ध्यान में रखते हुए आरबीआई ने अभी हाल ही में एक गाइडलाइन जारी किया हुआ है डिजिटल बैंकिंग यूनिट सेटअप करने के लिए बैंकों के लिए, ठीक है। और अब यहाँ पर बात हो रही है डिजिटल बैंकिंग यूनिट की, तो हम लोग ये भी जान लेते हैं कि डिजिटल बैंकिंग यूनिट क्या होती है, डिजिटल बैंकिंग यूनिट क्या होती है ये भी हम लोग जान लेते हैं, ठीक ना। डिजिटल बैंकिंग यूनिट के लिए जो गाइडलाइन जारी की गई है, इस गाइडलाइन में क्या क्या कहा गया है, सिर्फ फैक्ट टू फैक्ट हम लोग चीज़ें पढ़ेंगे ना। उसी बात को ध्यान में रखते हुए सबसे पहले हम लोग ये जानेंगे कि डिजिटल बैंकिंग यूनिट क्या होती है, ठीक ना। पहली पहला पॉइंट जो आप लोगों को रिमेंबर रखना, याद करना है वो ये है कि ये गाइडलाइन जो है सात अप्रैल को जारी की गई, ठीक ना। पहली चीज़ें जो आप लोगों को याद रखनी है, ये याद रखनी है कि सात सेवन्थ ऑफ अप्रैल को ये गाइडलाइन आरबीआई के द्वारा जारी की गई। उसके बाद हम लोग जानते हैं डिजिटल बैंकिंग यूनिट के बारे में। डिजिटल बैंकिंग यूनिट क्या होती है, ठीक ना। तो जो ये डिजिटल बैंकिंग यूनिट होती है, ये डिजिटल बैंकिंग प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को डिलीवर करने वाला एक मिनिमम डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ में एक specialised fixed point business unit या फिर हब होता है, जो कि twenty four into seven into thirty six three sixty five services या फिर असिस्टेड मोड में cost effective cost effective convenient तरीके से ग्राहकों को सुविधा प्रदान करता है, ठीक है ना। D B U is specialized fixed point business unit or hub housing certain minimum digital infrastructure for delivering digital banking product and services as well as servicing existing financial product and services digitally in self-service mode at any time all year around, ठीक ना। पूरे साल भर में एग्जिस्टिंग फाइनेंशियल, अच्छा ये दो बार लाइन लिख, ये लाइन थोड़ा सा ना, ये हर बार टाइपिंग में कुछ ना कुछ गलती हो जाती है, तो लास्ट लाइन आप लोग अवॉइड करिएगा, ठीक ना। ये वाली लाइन आप लोग अवॉइड करो, ये दो बार टाइप हो गई है तो इसको अवॉइड करो, पी डी एफ में सही मिलेंगी आपको, ठीक है ना। तो फिर से आप लोग जानो D B U D B D B U क्या होती है। तो जो बेसिकली ये डी बी यू होती है, ये डिजिटल बैंकिंग प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को डिलीवर करने वाला एक मिनिमम डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ में specialised fixed point business unit या हब होता है, जो कि twenty four into seven into three sixty five यानी कि तीन सौ पैंसठ दिन पूरे साल सातों दिन चौबीस घंटे, यानी कि पूरे के पूरे टाइम हमेशा सेल्फ सर्विस या फिर असिस्टेड मोड में कॉस्ट इफेक्टिव और कन्वीनियंट तरीके से ग्राहकों को सुविधा प्रदान करता है ये, ठीक है ना। पहली बात हो गई, पहला पॉइंट हो गया जो हमको रिमेंबर रखना है, ठीक ना। यहाँ पर हम लोगों ने डिजिटल बैंकिंग यूनिट के बारे में जाना। अरे और आसान भाषा में थोड़ा सा एलिबरेट कर देता हूँ और आम बोलचाल की भाषा में समझाता हूँ। मैं लास्ट टू लास्ट वीडियोज में ना थोड़ा सा चीज़ों को बहुत ज़्यादा एलिबरेट कर रहा था, थोड़ा सा आम बोलचाल की भाषा में बहुत ज़्यादा समझाने की कोशिश कर रहा था, तो काफ़ी सारे लोगों के निगेटिव कमेंट, उटपटांग के मैसेज वगैरह आ रहे हैं कि बहुत ज़्यादा लेंदी ना खींचो, टू the point पढ़ाओ। तो इस वजह से मैं मैंने सोचा कि चलो ठीक है, आप लोग को ज़्यादा समझदार हो तो टू the point आप लोगों को चीज़ें समझ में आ जाएंगी। तो फिर मैंने भी कहा कि चलो ठीक है, टू the point चीज़ें हम लोग करते हैं। तो ये मैं टू the point ही करूँगा, लेकिन फिर भी थोड़ा सा मैं ना इसको हल्का सेलिब्रेट करता हूँ जिससे कि चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए। डिजिटल बैंकिंग यूनिट क्या होता है, एक प्रकार से ना एक छोटा सा एक अलग से एरिया बना दिया जाएगा जहाँ पर डिजिटली कस्टमर्स को सारी की सारी सर्विसेज प्रोवाइड की जाएंगी। अब क्या क्या सर्विसेज प्रोवाइड की जाएंगी, कैसे कैसे प्रोवाइड की जाएंगी, उस डिजिटल बैंकिंग यूनिट के माध्यम से जो बैंक की ब्रांच के और भी काम होते हैं क्या उससे वो प्रभावित होंगे कि नहीं होंगे, इन सारी चीज़ों को हम लोग डिटेल में जानेंगे। तो सेकेंड जो पॉइंट हम लोगों को जानना है वो उसमें ये है कि as per the guideline all commercial banks excluding regional rural banks, local area banks and payments bank with past digital banking experience are permitted to open D B Us in tier one to tier six centers unless otherwise specifically restricted without having the need to take permission from the R B I in each, in each case, ठीक ना। ये तो बात इंग्लिश में हो गई, जिसको टू the point समझना भैया आप ऐसे ही समझ लो। बाकी जिन लोगों को हिंदी में थोड़ा सेलिब्रेट करना, जिनको आसान करना, उनके लिए मैं बता दे रहा हूँ। जिनको टू the point पढ़ना, जिनको हिंदी बेकार लग रही है, जिनको एलेबोरेशन से प्रॉब्लम हो रही है, भाई साहब अगर आपको चीज़ें ना अच्छी लगे तो ना देखो, अननेसेसरी चीज़ें फालतू के कमेंट वहाँ पर आप लोग ना किया करो, ठीक है। क्योंकि हर आदमी का, हर टीचर का एक पढ़ाने का अपना तरीका होता है। मैं थोड़ा सा ज़्यादा एलिबरेट कर देता हूँ कि मैं आम बोलचाल की भाषा में सोचता हूँ कि लोगों को जिससे ज़्यादा से ज़्यादा समझ में आ जाए, तो इस तरीके से मैं करता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये जो गाइडलाइन जारी की गई है सभी कॉमर्शियल बैंकों के लिए जारी की गई है।
ठीक है ना। आरबीआई के द्वारा ये जो भी गाइडलाइन जारी की गई है ये सभी कॉमर्शियल बैंकों के लिए जारी की गई, लेकिन उसमें regional rural bank, local area bank और पेमेंट बैंक नहीं है, ठीक है, ये सारी चीज़ें नहीं है। इस गाइडलाइन के अनुसार उन सभी कॉमर्शियल बैंकों को जिनके पास पास्ट में डिजिटल बैंकिंग का एक्सपीरियंस है, जिनके पास में पहले से ही डिजिटल बैंकिंग का एक्सपीरियंस है, उन्हें टायर वन से लेकर टायर सिक्स सेंटर्स में DBUs यानी कि डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स ओपन करने का परमिशन दे दिया गया है आरबीआई के द्वारा। लेकिन लेकिन फिर से सुनो आप लोग, लेकिन इसमें से आरआरबीज, लोकल एरिया बैंक और पेमेंट बैंक इसके दायरे में नहीं आएंगे। देखो इसमें लिखा गया ना, as per the guideline all commercial bank excluding regional rural bank, local area bank and payments bank. ये लोग जो होंगे इनके पास में भले ही पास्ट का डिजिटल बैंकिंग एक्सपीरियंस हो, लेकिन इन्हें आरबीआई जो है वो DBUs ओपन करने का परमिशन नहीं दिया है। तो आरबीआई ने अपने गाइडलाइन में ही इनको बाहर कर दिया गया है। तो क्वेश्चन यहाँ से फ्रेम कर दिया किया जा सकता है इस तरीके से कि जो ये डिजिटल बैंकिंग यूनिट सेटअप करने के लिए आरबीआई की गाइडलाइन आई है, जारी की गई है, क्या रीजनल रूरल बैंक या फिर लोकल एरिया बैंक या फिर पेमेंट बैंक ये DBUs इस्टेब्लिश कर पाएंगे कि नहीं, ठीक है ना। इस तरीके से क्वेश्चन की फ्रेमिंग की जा की जा सकती है। तो क्वेश्चन की फ्रेमिंग किस तरीके से हो सकती है ये भी मैं बताने की कोशिश करता हूँ कि किस तरीके से एग्जाम में चीज़ें पूछी जा सकती हैं, ठीक है ना। तो चीज़ों को ध्यान से सुना करो। तो उस कंडीशन में आंसर हो जाएगा कि आरआरबीज, लोकल एरिया बैंक और पेमेंट बैंक जो हैं वो DBUs इस्टेब्लिश नहीं कर पाएंगे, उनको आरबीआई ने अपने सर्कुलर में ही एक्सक्लूड कर दिया, बाहर कर दिया गया, ठीक है ना। तो ये चीज़ आप लोग ध्यान रखना, यहाँ से चीज़ें समझ में आएंगी, ठीक। आरबीआई ने अपने गाइडलाइन में ही इन बैंकों को एक्सक्लूड कर दिया है, तो ये पॉइंट ध्यान देने वाली बात है, यहाँ पर आप लोग ध्यान रखना। और इसके साथ साथ जो भी बची हुई कॉमर्शियल बैंकें होंगी, देखो क्योंकि इसमें ऑल कॉमर्शियल बैंक की बात की गई है, तो आरआरबीज, लोकल एरिया बैंक और पेमेंट बैंक को छोड़कर जो भी और कॉमर्शियल बैंकें होंगी, अगर उन पर कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं होगा तो वो आरबीआई, मतलब उन पर अगर कोई आरबीआई का रिस्ट्रिक्शंस नहीं होगा तो वो विदाउट परमिशन आरबीआई से, मतलब बिना परमिशन लिए हुए DBUs ओपन कर सकते हैं। लेकिन अगर उन पर कोई रिस्ट्रिक्शन है, ठीक है ना, तो वो आरबीआई के विदाउट परमिशन DBUs ओपन नहीं कर सकते, ठीक है। जो भी बची हुई कॉमर्शियल बैंकें हैं अगर उन पर कोई रिस्ट्रिक्शन है आरबीआई की तो वो विदाउट आरबीआई की परमिशन DBUs ओपन नहीं कर सकते हैं। अगला पॉइंट देखो, इसमें यही लिखा गया ना, specially restricted without having need the permission from the R B I in case in in each case. अगर उनके पास में कोई भी रिस्ट्रिक्शन है आरबीआई की किसी भी कॉमर्शियल बैंक के पास में, तो फिर वो DBUs ओपन नहीं कर पाएगा। और ये जो DBUs होंगी, D B Us of the bank will be treated as banking outlets. जो भी ये बैंक के DBUs होंगे, यानी कि डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स जो भी होंगी बैंक की, ये बैंकिंग आउटलेट के रूप में ट्रीट किए जाएंगे, ठीक ना। बैंकों के जो भी DBUs होंगे ये एज ए बैंकिंग आउटलेट, जिसको कि हम लोग बीओज आगे पढ़ेंगे, इस रूप में ये ट्रीट किए जाएंगे। और सभी DBUs के लिए अलग से एंट्री और एग्जिट पॉइंट होगा, ठीक है ना।
The D B Us of the bank D B Us of the bank will be treated as banking outlet. बैंकों के जो भी D B Us होंगे वो बैंकिंग आउटलेट के रूप में ट्रीट किए जाएंगे। Each D B U shall housed distinctly with this separate entry and exit provision. सबके पास में जो भी D B Us होंगे उनका एक सेपरेट एंट्री और एग्जिट होगा, एग्जिट पॉइंट होगा, उससे बैंक के ऑपरेशन से कोई मतलब नहीं होगा, एक अलग ही गेट से इनका एंट्री और एग्जिट जो है किया जाएगा, ठीक ना। D B Us का जो भी स्टेब्लिशमेंट होगा वो उस पर्टिकुलर बैंक की डिजिटल बैंकिंग स्ट्रेटजी का ही एक पार्ट होगा, ठीक ना। D B Us का जो भी स्टेब्लिशमेंट होगा वो जिस भी बैंक का D B Us होगा आ, उसका उस पर्टिकुलर बैंक की जो भी डिजिटल बैंकिंग स्ट्रेटजी होगी उसी का ही एक पार्ट होगा, और D B Us का ऑपरेशन और एडमिनिस्ट्रेशन भी उस पर्टिकुलर बैंक के डिजिटल बैंकिंग सेगमेंट के अंदर ही होगा। सभी D B Us को बैंक की किसी सीनियर एक्सपीरियंस्ड एग्जीक्यूटिव के द्वारा संचालित किया जाएगा। स्केल थ्री या इसके ऊपर के रैंक के अधिकारी जो भी होंगे, पब्लिक सेक्टर बैंक के केस में मैं बता रहा हूँ, स्केल थ्री या इससे ऊपर के बैंक के अधिकारी जो भी होंगे वो D B Us को संचालित करेंगे और ये D B Us के चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर के रूप में काम करेंगे, ठीक। फिर से देखो आप लोग, सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी गई हैं, जो भी लिखा गया है इसको मैंने हिंदी में ही बताया है बस, और इसमें कुछ मैंने किया गया नहीं है। The establishment of D B U should be a part of digital banking strategy of that particular bank, ठीक ना। जिस भी बैंक का डिजिटल बैंकिंग यूनिट होगा वो डिजिटल बैंकिंग यूनिट का एस्टेब्लिशमेंट जो होगा वो डिजिटल बैंकिंग स्ट्रेटेजी उस पर्टिकुलर बैंक का उसी का एक पार्ट होगा। The operational governance and administrative structure of the D B Us will be aligned with that of digital banking segment of the bank, ठीक ना। जो भी D B Us का गवर्नेंस और एडमिनिस्ट्रेशन होगा उस पर्टिकुलर बैंक के डिजिटल बैंकिंग सेगमेंट का ही के ही तहत में वो सारी चीज़ें हैंडल की जाएंगी। However, in order to accelerate digital banking initiative, each D B Us will be headed by sufficiently senior and experienced executive of the bank, preferably scale three or above for P S Bs or equivalent grade for other banks, who can designated as the chief operating officers of the D B U। ठीक है, समझो आप लोग, डिजिटल बैंकिंग इनिशिएटिव जो भी D B Us होंगे, जो डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स होंगी, वो किसी न किसी बहुत ज़्यादा सीनियर, सफिशिएंटली सीनियर मतलब बहुत ज़्यादा सीनियर और एक्सपीरियंस एग्जीक्यूटिव के द्वारा ही हैंडल किया जाएगा। और अगर हम लोग पब्लिक सेक्टर की बात करें तो उसमें पब्लिक सेक्टर बैंकों में स्केल थ्री या फिर इससे ऊपर के अधिकारी, इससे ऊपर की रैंक के जो भी अधिकारी होंगे वो जो है इस डी बी यू को हेड करेंगे। और अगर हम लोग दूसरी बैंकों की बात करें तो इसी सेम इक्विवेलेंट ग्रेड के या इससे ऊपर के अधिकारी जो हैं वो इसको हैंडल करेंगे। और ये लोग जो होंगे, जो स्केल थ्री या इससे ऊपर के अधिकारी होंगे जो कि डी बी यू को हैंडल करेंगे, वो डी बी यू के चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर के रूप में काम करेंगे, ठीक ना। वो लोग जो भी होंगे वो डी बी यू के चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर के रूप में काम करेंगे, ठीक। तो ये सारी चीज़ें आप लोग ध्यान रखना। ये भी पूछा जा सकता है कि कौन आ, मतलब मिनिमम लेवल क्या होगा किसी भी डी बी यू को हेड करने के लिए, ठीक ना। तो मिनिमम जो होगा स्केल थ्री लेवल का ही होगा। स्केल थ्री या इससे ऊपर के लेवल को के ही जो लोग होंगे उनको चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर बनाया जाएगा डी बी यू का। ये भी पूछा जा सकता है कि जो डी बी यू का हेड होगा उसको किस नाम से हम लोग जानेंगे, तो चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर के नाम से जानेंगे। यहाँ पर एम डी एंड सी ई ओ नहीं होगा डी बी यू का, चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर होगा, ठीक ना।
तो ये सारी चीज़ें क्वेश्चन की फ्रेमिंग पर डिपेंड करती हैं। क्वेश्चन पढ़िएगा, किस तरीके से क्वेश्चन वहाँ पर पूछा जा रहा है उस तरीके से आप लोग चीज़ों को करने की कोशिश करिएगा, ठीक है। और अगले पॉइंट की अगर तरफ अगर हम लोग बढ़ें तो इसमें दिया गया है in addition to ensuring physical security of the infrastructure of the D B O, adequate safeguard for the cyber security of the D B O will be will have to be ensured by the banks, ठीक है ना। तो जो भी रिस्पेक्टिव बैंक होंगी उन बैंकों के द्वारा डीबीयूज की फिजिकल सिक्योरिटी और साइबर सिक्योरिटी की पर्याप्त व्यवस्था की जाएगी। प्रत्येक डीबीयू कुछ सर्टेन मिनिमम डिजिटल प्रोडक्ट्स और सर्विसेज भी ऑफर करेंगे। और इन सर्विसेज में क्या क्या आएंगे, जैसे कि सेविंग बैंक अकाउंट आ जाएगा, करंट अकाउंट आ जाएगा, F D R D account आ जाएगा, मोबाइल बैंकिंग आ जाएगी, इंटरनेट बैंकिंग आ जाएगी, डेबिट क्रेडिट कार्ड फैसिलिटी आ जाएगी, U P I Q R code आ जाएगा, भीम आधार आ जाएगा, पी ओ एस, ये सारी चीज़ें आ जाएंगी। इसके साथ साथ M S M Es, loans, government sponsored schemes की भी ऑनलाइन एप्लीकेशन, इसके इस तरीके की सर्विसेज भी जो है डीबीयूज़ के द्वारा दी जाएंगी, ठीक है ना। और डिजिटल सर्विसेज की अगर हम लोग बात करेंगे तो ए टी एम के थ्रू जो भी cash withdrawal, cash deposit, passbook printing, N F T, I M P S के through fund transfer, K Y C updation, statement generation, ठीक ना, इस तरीके की सर्विसेज भी प्रोवाइड की जाएंगी डीबीयूज़ के द्वारा। यही सारी चीज़ें अगले पॉइंट्स में लिखी गई। Each D B U must offer certain minimum digital banking products and services. Such products should be both liabilities and asset side of the balance sheet of the digital banking segment. Digitally uh, value added services to the conventional product would be qualify as such. The D B Us are expected to migrate to, to more structured and custom made products from standard offering by use of its hybrid and high quality interactive capabilities, ठीक है ना। आगे अगर हम लोग देखते हैं तो this services include saving bank account आप लोगों को बताया गया under various schemes, current account अभी आप लोगों को बताया गया, fixed deposit and recurring deposit account यानी कि F D R D, digital kit for customers, mobile banking, internet banking, debit card, credit card, mass transit system card, digital kit for merchant, U P I Q R code, Bhim Aadhaar, point of sale, इस तरीके की सर्विसेज भी जो है डीबीयूज के द्वारा प्रोवाइड की जाएंगी। दूसरी अगर और सर्विसेज की हम लोग बात करें तो other services include making application for and onboarding of customer for identified retail M S M E और schematic loans. This may be included end to end digital processing of such loan starting from online application, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को बताई गई, ठीक है ना। जो कुछ भी यहाँ पर इंग्लिश में लिखा गया ये सारी चीज़ें आप लोगों को बताई गई। डिजिटल सर्विस की अगर बात की जाएगी तो कैश विड्रॉल, कैश डिपॉजिट केवल और केवल ए टी एम के थ्रू, केवल और केवल ए टी एम के थ्रू, ठीक है ना। Cash deposit machine respect respectively without without physical cash acceptance और disbursal across counters, passbook printers, ठीक ना, statement generation, fund transfer, N E F T और I am P S के माध्यम से के वाई सी अपडेट करना या दूसरे भी जो डिटेल्स होती हैं वो सारी फैसिलिटीज़ जो हैं डीबीयूज़ के द्वारा प्रोवाइड की जाएंगी, ठीक है ना।
डिजिटल सर्विसेज की ये बात हो गई। और कोई भी प्रोडक्ट या सर्विस जो कि इंटरनेट बैंकिंग या मोबाइल बैंकिंग के माध्यम से डिजिटली प्रोवाइड किया जा सकता है उसे DBUs के द्वारा भी प्रोवाइड किया जाएगा। देखो ये भी लिखा ना, any product or services that can be provided digitally through internet banking or mobile banking can be provided by the D B Us, ठीक। तो इसका मतलब यही हो गया कि जो भी वो कोई भी सर्विसेज जो कि इंटरनेट बैंकिंग या मोबाइल बैंकिंग के माध्यम से डिजिटली प्रोवाइड किया जा सकता है उसे जो है DBUs के द्वारा भी प्रोवाइड किया जाएगा। अगला पॉइंट इसमें है, ठीक ना, टू the point हम लोग चीज़ों को पढ़ रहे हैं, बहुत डीप में जाने की जरूरत नहीं क्योंकि आप सभी लोग बहुत ज़्यादा समझदार हो, टू the point चीज़ें पढ़कर आप लोगों को चीज़ें समझ में आ जाएंगी, ठीक है ना। तो टू the point पढ़ो और मुझे भी अननेसेसरी क्या जरूरत है बहुत ज़्यादा बोलने की। Any product or services which a which a bank is not permitted to offer as per provision of the Banking Regulation Act nineteen forty-nine as amended from time to time shall not be offered by the D B U। तो इसका मतलब ये हो जाएगा कोई भी प्रोडक्ट या सर्विसेज जो कि B R regulation B R act nineteen forty nine के तहत कोई कोई भी बैंक ऑफर नहीं कर सकती, वो कोई भी सर्विसेज डीबीयू के द्वारा ऑफर नहीं किया जाएगा। और एलिबरेट कर देता हूँ, B R act nineteen forty nine के तहत कोई भी प्रोडक्ट या सर्विसेज जो कि किसी भी बैंक के द्वारा प्रोवाइड नहीं की जा सकती उसे DBUs के द्वारा भी प्रोवाइड नहीं किया जाएगा, ठीक। तो ये सारी चीज़ें इसमें बोली गई हैं, ठीक ना। तो मैक्सिमम पॉसिबल इन्फॉर्मेशन इस क्वेश्चन से रिलेटेड आप लोगों को मैंने बताया, एग्जाम ओरिएंटेड चीज़ें आप लोगों को बताई गई हैं, ठीक ना। ये सारी डिटेलिंग आप लोगों को पीडीएफ में मिलेंगे, किस किस तरीके से क्वेश्चन फ्रेम किया जा सकता है वो भी मैंने बताने की कोशिश की है कि किस तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, किस तरीके से नहीं पूछा जा सकता है। और लास्ट में पीडीएफ में आप लोगों को ये देखिए, आप लोगों को आरबीआई की ऑफिशियल लिंक भी मैं दे देता हूँ कि अगर आप लोग और थोड़ा सा पढ़ना चाहते हो, आप लोगों को लगता है कि कहीं पर कंटेंट में कोई कमी है तो आप लोग खुद से भी पढ़ सकते हो। हालांकि मैं देखो इसमें पढ़ोगे तो बहुत सारी चीज़ें दी गई हैं, तो इतना सब कुछ तो हमको पढ़ना नहीं होता है, ठीक ना। तो जितना हमको पढ़ना होता है, जो हमारे एग्जाम ओरिएंटेड की चीज़ों एग्जाम ओरिएंटेड चीज़ें होती हैं वो मैं ऑलरेडी आप लोगों को पीडीएफ में देता हूँ और अपने वीडियोस में भी डिस्कस करता हूँ। वीडियो के बाद में मैं आप लोगों से बोलता भी हूँ कि पीडीएफ पढ़ो, कई सारी चीज़ें वीडियोज़ में नहीं होती, पीडीएफ में भी होती हैं, तो मैं बोलता हूँ कि दोनों आप लोग पढ़ा करो, पहले वीडियो देखो फिर पीडीएफ पढ़ो, ठीक है ना। तो मैक्सिमम पॉसिबल चीज़ें मैंने यहाँ पर दी हैं, लेकिन फिर भी मैंने लिंक दे दिया है, अगर आप लोग वहाँ पर जाकर देखना चाहो तो आप लोग देख सकते हो, पढ़ सकते हो, ठीक है ना। तो किस तरीके से आरबीआई का ये सर्कुलर आया है, क्या क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, सब कुछ आप लोगों को बताया गया। आज़ादी का अमृत महोत्सव सेलिब्रेट करने के लिए पचहत्तर जिलों में, देश भर के पर्टिकुलर, किसी ऐसा नहीं है कि कोई डिस्ट्रिक्ट फिक्स किए गए, केवल और केवल पचहत्तर जिलों में पचहत्तर DBUs की स्टैब्लिशमेंट की अभी बात हुई है। और इसके लिए आरबीआई ने भी प्रॉपर एक गाइडलाइन जारी की हुई है। और ये जो DBUs होंगे वो twenty four into seven into three sixty five इस तरीके से काम करेंगे। DBUs के लिए अलग से एंट्री और एग्जिट पॉइंट होगा। ये बैंकों के ऑपरेशन से इनको कोई मतलब नहीं होगा, कैसा नहीं कि जो भी DBUs में जा रहा है उसको बैंक से कोई मतलब है, ठीक है ना, मतलब डिस्टर्बेंस वगैरह नहीं होगी। और सभी कॉमर्शियल बैंकों के लिए ये है। कॉमर्शियल बैंकों में कौन कौन सी बैंकें नहीं आती हैं, रीजनल रूरल बैंक नहीं आती, लोकल एरिया बैंक नहीं आती, पेमेंट बैंक नहीं आती, ये भी आप लोगों को बताया गया। जो भी DBUs होंगे बैंकिंग आउटलेट के रूप में ट्रीट किए जाएंगे, ठीक है ना।
ठीक है ना। और इसमें जो भी D B Us का हेड होगा उसको हम लोग चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर बोलेंगे। पब्लिक सेक्टर बैंक की अगर हम लोग बात करें तो मिनिमम स्केल थ्री या फिर इससे ऊपर का जो अधिकारी होगा वो डी बी ओ बनेगा। और दूसरे बैंकों की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसी सेम इक्विवेलेंट ग्रेड के जो भी अधिकारी होंगे वो डी बी ओ के रूप में एज ए डी बी ओ काम करेंगे, ठीक है ना। तो एक सारी चीज़ें यहाँ आप लोगों को एक समराइज वे में आप लोगों को बताएगी कौन कौन सी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाएंगी। ये देखो ना, current account, fixed account, various schemes, saving account under various scheme, इस तरीके से जो भी आप लोगों को बताना था, मतलब इंपॉर्टेंट चीज़ें, टू the point चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर बताई गई हैं। और उम्मीद करता हूँ कि चीज़ें आप लोगों को समझ में आई होंगी। और इसी तरीके से रेगुलर वीडियोज़ आप लोगों को बैंकिंग मास्टर बैच में मिलता रहता है। हम लोग हम लोगों ने जो अपना पेड बैच लॉन्च किया हुआ है, तो अगर आप लोगों ने परचेज किया तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं परचेज किया और अगर आप परचेज करना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया है, वहाँ से जाकर आप लोग कोर्सेज को परचेज कर सकते हैं। और अभी ऐप में थोड़ा सा प्रॉब्लम चल रही है, अंडर मेंटेनेंस चल रहा है, तो थोड़ा सा इशू चल रहा है, एक दो दिन में वो भी सारी चीज़ें खत्म हो जाएंगी। थोड़ा सा आप लोग पेशेंस बनाकर रखो, आगे से ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। इनिशियली अभी हम लोगों ने ना मतलब खुद का ऐप डेवलप किया तो थोड़ा सा टाइम लग रहा है, डेवलपर भी थोड़ा सा कुछ उससे मिस्टेक हो गई, कुछ गलतियाँ हो गई, तो हम लोग मैनेज कर रहे हैं उसको, बहुत जल्दी चीज़ों को रिजॉल्व करेंगे और एग्जाम टाइम पर और कभी भी आप लोगों को ऐसी ऐसी सिचुएशन फेस नहीं करनी पड़ेगी, ठीक। तो आज के वीडियो में हम लोग बस इतना ही जो डिस्कस करना था कर लिया, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में।